Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे और आप लोग का जो एग्जाम्स होगा वो भी बहुत ही ज्यादा बेहतरीन तरीके से चल रहा होगा और बहुत सारे लोग के खत्म भी हो गए होंगे। लेकिन मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आप लोग के एग्जाम्स हुए हैं कि नहीं हुए, कॉमेंट करके मुझे जरूर से बताएं। और अगर हो गए हैं तो आपके एग्जाम्स कैसे गए और हमने आपके लिए हर एक कंटेंट डाल के रखा है दोस्तों, तो वो आपको कितना ज्यादा हेल्पफुल हुआ जरूर से कमेंट करके बता देना, ठीक है दोस्तों। और जिनके चल रहे हैं ऑल the very best, अच्छे से पढ़ाई करते रहो। साथ ही में अगर आपने अभी तक मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो जरूर से कर सकते हो, ये मेरा लिंक है Instagram का, तो please follow me on Instagram also, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो के बारे में बात करेंगे। तो आज हम लाए हैं टेंथ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स टू सब्जेक्ट जो हमारा कंटिन्यूस चल रहा था दोस्तों। जैसे कि आप जानते हैं हमने ज्योमेट्री सब्जेक्ट का मैथ्स टू यानी ज्योमेट्री सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर थ्री जिसका नाम है circle, इस चैप्टर की शुरुआत की थी और इस चैप्टर पे हम लोग पहुंच चुके हैं लेक्चर नंबर फाइव। जस्ट इसके पहले आपने देखा होगा कि जो एक प्रैक्टिस सेट था, ठीक है ना, इस चैप्टर का, उसको हमने अच्छी तरीके से कंप्लीट किया था। प्रैक्टिस सेट नंबर 3.2 अच्छे से सॉल्व करवाया था और उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छे से समझ में भी आ गया होगा। और आज हम लोग आगे बढ़ेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट बेसिक कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाने वाले हैं circle के बारे में और आर्क के बारे में। आर्क क्या होता है, आर्क ऑफ the circle, उसके अंदर मेजर आर्क आता है, माइनर आर्क आ जाता है, फिर सेंट्रल एंगल क्या होता है, और उसी के बेस पे बहुत सारे कॉन्टेंट्स हम आपको पढ़ाने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। थोड़ा छोटा सा वीडियो होगा लेकिन बस आपको ये वीडियो को एंड तक देख लेना है, पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। आज का कॉन्सेप्ट अगर आप समझ लोगे तो जो अगला लेक्चर आएगा लेक्चर नंबर सिक्स, उसमें हम पूरा का पूरा जो प्रैक्टिस सेट नंबर 3.3 होगा उसको सॉल्व करवाएंगे, ठीक है। तो क्या आप लोग तैयार हो? चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जो टॉपिक है आर्क ऑफ the circle. अब आर्क का मतलब क्या होता है, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे हम बात करें दोस्तों, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। कभी भी आर्क की बात जब आती है तो आर्क का मतलब होता है एक पर्टिकुलर हिस्सा circle का। जब भी अगर आप देखोगे, मैं ये ये डायग्राम पे बाद में आऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैं थोड़ा रफ में बताना चाहूंगा। समझ लो ये आपका एक circle है, ठीक है, circle जैसा दिख रहा है, ठीक है। तो ये circle है। अब circle में समझ लो कि मैं उसको चार जगह से ब्रेक करता हूं। चार जगह से ब्रेक मतलब कैसे कर सकता हूं, यहां पे आप देखो, ठीक है, चार जगह से मैं ब्रेक कैसे करूंगा। यहां पे मैंने ब्रेक किया, यहां पे मैंने ब्रेक किया, यहां पे मैंने ब्रेक किया। अब ये दिखने में कैसा दिख रहा है, समझ लो कि इस प्रकार से दिख रहा है, ठीक है ना। मैंने क्या किया है, बस अलग अलग जगह पे इसको ब्रेक किया है, ठीक है। अब ये जो circle है, ये circle को मैंने बीच बीच में से मैंने क्या कर दिया, कट कर दिया। तो ये जो कट करने के बाद ये जो हिस्सा बच रहा है ना, इस चीज को हम लोग एंड से एंड पॉइंट अगर जोड़ेंगे, यहां से यहां तक ये हो गया, यहां से यहां तक ये हो गया, तो ये जो टुकड़े आपको दिख रहे हैं ना, इसी चीज को हम लोग बोलते हैं आर्क। क्या बोलेंगे दोस्तों, आर्क बोलेंगे। मतलब circle का एक छोटा हिस्सा या फिर बड़ा हिस्सा, कोई भी एक टुकड़ा, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, आर्क। तो this is also a arc, this is also a arc and this is also a arc. समझ में आया आर्क का मतलब क्या होता है, एक circle का हिस्सा। जैसे हम लोग नॉर्मल तौर पे अगर हम बात करें कि ये रेक्टेंगल है, तो रेक्टेंगल का कोई भी एक हिस्सा की अगर मैं बात करूं, चाहे इसकी बात करूं, चाहे इसकी बात करूं, चाहे इसकी, चाहे इसकी, ये क्या है, एक लाइन है। तो रेक्टेंगल हो गया, स्क्वायर हो गया, ये सबका छोटा हिस्सा क्या होता है, लाइन होता है। लेकिन इस circle का जो छोटा हिस्सा होता है वो होता है आर्क। समझ में आ गया, आर्क का बेसिक डेफिनेशन आपको क्लियर हो गया होगा। अब यहां पे मैं बात करूंगा बहुत बेसिक चीज से। तो देखो सबसे पहले क्या करना है आप लोग को, ये जो आपको एक circle दिख रहा है बहुत बेसिक सा, ठीक है। अब ये जो बेसिक circle दिख रहा है आपको, इसमें आपको क्या नोटिस करना है, जैसे मैंने बोला आर्क क्या है, that is nothing but the smallest portion of any circle. कोई भी टाइप का circle हो उसका एक छोटा सा हिस्सा होता है आर्क। अब यहां पे आप देखोगे तो सबसे पहले ये circle मैंने ड्रॉ किया हुआ है और ये circle में से ये जो लाइन पास हो रही है, दिख रहा है आपको, ये circle में से ये जो लाइन पास हो रही है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑलरेडी मैंने इसके पहले के लेक्चर में, लेक्चर नंबर थ्री या फिर फोर होगा, उसमें मैंने आपको पढ़ाया था। इस लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं, सीकेंट बोलते हैं। क्योंकि अगर आपको याद होगा कि कभी भी एक circle में एक स्ट्रेट लाइन पास होके जा रहा है और वो circle को किसी दो जगह पे पॉइंट टच करेगा, जैसे ये हो रहा है यहां पे और यहां पे, that is a और बी पॉइंट पे टच करेगा, तो वो लाइन क्या कहलाता है, सीकेंट कहलाता है। करेक्ट है, ये याद है आप लोग को। अब ये जो सीकेंट है, ये सीकेंट क्या कर रहा है, दो हिस्सों को, मतलब ये जो circle है इसको दो हिस्सों में क्या कर रहा है, डिवाइड कर दे रहा है। अब दो हिस्सा कौन सा है आप देखोगे तो ये ए से लेके यहां से लेके यहां तक का एक हिस्सा हो गया और दूसरा ये यहां से लेके यहां तक का दो हिस्सा हो गया। तो ये क्या हो गया, हमारे circle को दो पार्ट में इसने क्या कर दिया है, डिवाइड कर दिया है। तो जैसे मैंने यहां पे आपको समझाया कि कोई भी circle के अंदर अगर हमारा जो circle है उसको मैं ब्रेक डाउन कर रहा है और टुकड़े में कन्वर्ट हो रहा है, तो वो टुकड़े क्या कहेंगे, उसको आर्क बोलेंगे। सेम उसी प्रकार यहां पे जो मैंने दो आपको हिस्सा करके दिखाया with the help of secant, जो ये ऊपर वाला पार्ट है ये भी आपका क्या कहलाएगा, आर्क कहलाएगा, और ये जो नीचे वाला पोर्शन है ये भी आपका आर्क कहलाएगा। लेकिन दोनों को दोनों को आर्क बोलेंगे चलेगा क्या? यस बिल्कुल चलेगा, दोनों के दोनों आर्क ही है, लेकिन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है। वो डिफरेंस को कैसे पहचानोगे? With the help of your eyes. आपकी आंखें हैं तो आपको पहचानना आसान है। जैसे कि यहां पे आप देखोगे कि ये जो पोर्शन आपको दिख रहा है, ये जो पोर्शन आपको दिख रहा है, ये पोर्शन में अगर आप देखोगे तो ये जो आर्क है जिसका नाम है ए से लेके वाई, वाई से लेके बी, मतलब ये आर्क का नाम क्या है, ए वाई बी। ये वाले आर्क का नाम क्या है, ए से वाई, वाई से बी, यानी ये पूरे आर्क को हम लोग क्या बोलेंगे, ए वाई बी बोलेंगे। करेक्ट है, ठीक है। अब यहां पे आप देखो इस नीचे वाले आर्क को मैं क्या बोलूंगा, that is A X B. ये नीचे वाले आर्क को मैं क्या बोलूंगा, ए एक्स बी। और अपनी आंखों से अगर आप देखोगे यहां पे क्लियरली आपको पता चल जाएगा, क्या पता चल जाएगा कि ये जो ए वाई बी है ये बहुत बड़ा लग रहा है एज कंपेयर टू ये ए एक्स बी। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? ये जो आपका ए वाई बी जो आपको दिख रहा है, आर्क जो दिख रहा है ये बड़ा है कंपैरेटिवली। अगर आप देखोगे ये दोनों को देखो ध्यान से, ये ए वाई बी जो है वो बड़ा दिख रहा है और ये ए एक्स बी जो आर्क है वो छोटा दिख रहा है। इसीलिए हम ये जो ऊपर वाला जो हिस्सा है इस आर्क को हम लोग क्या बोलेंगे दोस्तों, मेजर आर्क। क्या बोलेंगे, मेजर आर्क। मेजर का मतलब क्या होता है, बड़ा। हम लोग बोलते हैं नॉर्मल तौर पे इंग्लिश में मेजर का मतलब क्या होता है, बड़ा। तो ये कहलाएगा मेजर आर्क, और ये वाला आर्क जो है वो छोटा आर्क है, इसके लिए इसको कहेंगे माइनर आर्क। समझ में आ गया? बहुत बेसिक था ये, बहुत ज्यादा ही बेसिक था।
तो क्या पढ़ा हमने, that is major arc and minor arc. तो कोई भी circle के अंदर आपको अगर आर्क दिख रहा है तो जिसका आपको दिखने में पैरामीटर ज्यादा दिख रहा है that is nothing but the major arc, जो दिखने में थोड़ा छोटा दिख रहा है वो क्या रहेगा, माइनर आर्क। क्लियर है, समझ में आ गया? ओके, चलो नेक्स्ट पे जाते हैं। अगला टॉपिक क्या है देखते हैं। अब ये देखो, ये आ गया central angle, it is also one of the most important topic in your circle chapter. तो अब ये जो चैप्टर है जिसका नाम है, अ, माफ करना, ये जो टॉपिक है सेंट्रल एंगल का, इसमें क्या होता है, अब आप देख पा रहे हो यहाँ पे अगेन एक circle है, ठीक है। अब ये circle में क्या हो रहा है, एक सेंटर पॉइंट से लेके मैंने यहाँ पे एक लाइन खींची हुई है और एक यहाँ पे एक लाइन खींची हुई है, जिसके हेल्प से क्या हो रहा है, एक एंगल का फॉर्मेशन हो रहा है। यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो रहा है, एक एंगल का फॉर्मेशन हो रहा है। ये एंगल को हम लोग बोलेंगे लेट्स सपोज थीटा। क्या बोलेंगे दोस्तों, थीटा बोलेंगे। समझ में आ रहा है? एक एग्जांपल के तौर पे मान लिया कि ये एंगल का नाम क्या है, थीटा। अब ये जो थीटा है ना, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे दोस्तों, ये जो थीटा है ना, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, सेंट्रल एंगल। अब इसको सेंट्रल एंगल ही क्यों बोला जाता है, इसके पीछे दो रीजन है। देखो ध्यान से, एक तो ये बीच में आ रहा है, ठीक है, बीच में आ रहा है। क्यों बीच में आ रहा है, क्योंकि आप देखोगे सेंटर पॉइंट से ही कोई भी एंगल बनता है। अगर आप कोई भी पर्टिकुलर circle बना लो तो एक सेंटर पॉइंट होगा, सेंटर पॉइंट से आप कहीं पे भी रेडियस के थ्रू ड्रॉ कर लो या फिर आप एक लाइन खींच लो, तो वो क्या बनाएगा दोस्तों, वेरियस एंगल्स बनाएगा। तो that is nothing but what, central angle बनाएगा, सेंटर से कनेक्टेड है, सेंट्रल एंगल हो गया। एंड दूसरा, ये जो सेंट्रल एंगल होता है ना, इसके बहुत सारे प्रॉपर्टीज होते हैं। अब ये जो सेंट्रल एंगल है, इसके प्रॉपर्टीज के हेल्प से हम लोग ये बहुत सारी चीजें पढ़ने वाले हैं कि हम लोग कोई भी आर्क को, जैसे हमने अभी इसके पहले पढ़ा कि मेजर आर्क होता है, माइनर आर्क होता है, करेक्ट है। तो ये जो मेजर आर्क हो गया या फिर माइनर आर्क हो गया, इसका मेजरमेंट कैसे किया जाए। जैसे एग्जांपल के तौर पे आपको यहाँ पे बोल के रखा हुआ है कि this is a circle and there are two arc. इसमें बताओ मुझे कौन से दो आर्क है, बताओ कौन से दो आर्क है, आप क्लियरली आइडेंटिफाई कर पाओगे। ए से स्टार्ट होके पी और पी से बी, तो ए पी बी ये वाला जो आर्क है इसको क्या कहेंगे हम लोग, छोटा आर्क है तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, माइनर आर्क। क्या नाम है इस आर्क का, ए पी बी, ठीक है। क्या हो जाएगा ये, A P B, this is the minor arc, ठीक है। और दूसरा आर्क कौन सा दिख रहा है आपको, ये ए और यहां से सीधा गया क्यू और यहां से सीधा गया बी, यानी कि यहां पे आपको दिख रहा होगा ए क्यू बी। ये क्या है आपके लिए, ये है आपके लिए मेजर आर्क। क्या है, मेजर आर्क है। समझ में आ गया? तो ये वाला जो पोर्शन है आपका, ये क्या है, मेजर आर्क है, और ये वाला क्या है, माइनर आर्क है। तो यहां पे भी आप आइडेंटिफिकेशन कर सकते हो इजीली कि मेजर आर्क कौन सा है, माइनर आर्क कौन सा है। लेकिन एग्जाम में आपको अगर कोई पूछता है कि ये जो मेजर आर्क जो है, ये पोर्शन ए क्यू बी या फिर जो माइनर आर्क है जिसका नाम है ए पी बी, इसका मेजरमेंट निकाल के दिखाओ, तो कैसे निकालोगे, है कि नहीं? तो ऐसे ही सवाल आपके एग्जाम में या फिर प्रैक्टिस सेट जो होगा आपका उसमें पूछा जाएगा कि हाउ टू कैलकुलेट या फिर find the measurement of this particular minor और मेजर जो भी दिया रहेगा वो कैसे कैलकुलेट जाएगा। इसके लिए हम लोग को कुछ थियरी है वो हम लोग को पढ़ना पड़ेगा, कुछ फॉर्मूलेस आप सोच सकते हो या फिर कुछ थियोरेटिकल पॉइंट्स है, इसको आपको याद रखना पड़ेगा। तो ये अगर आपको याद हो जाएगा तो कभी भी कोई परेशानी आपको नहीं होगी in terms of calculating any arc of measurement, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब चलो इसको यहां पे हम लोग पढ़ते हैं क्या है दोस्तों, मेजर ऑफ एन आर्क। अब देखो मेजरमेंट ऑफ एन आर्क, कभी भी कोई भी मेजर आर्क हो या फिर माइनर आर्क हो, उसका मेजरमेंट कैसे निकाला जा सकता है। लेट सपोज कि फर्स्ट पॉइंट क्या बोलता है हम लोग का कि मेजर ऑफ माइनर आर्क, मतलब कोई छोटा आर्क अगर दिया है, माइनर आर्क जिसको हम लोग बोलते हैं, लेट सपोज जैसे ये है, तो उसका मेजरमेंट क्या होगा, that is nothing but the corresponding central angle. मतलब कि अगर आपको एक circle के अंदर एक सेंट्रल एंगल ऑलरेडी दिया हुआ है जिसका मेजरमेंट समथिंग दिया है, लेट सपोज 30 डिग्री, 40 डिग्री, 50 डिग्री, जो भी है वो आपको अगर दिया हुआ है, तो वो जो भी पर्टिकुलर एंगल रहेगा वो एंगल क्या कहलाएगा, माइनर आर्क का भी एंगल कहलाएगा। यानी the measurement of the minor arc is nothing but the measurement of the central angle. Correct है, सिंपल सा डेफिनेशन है, सिंपल सा फॉर्मूला है, याद रखना है। क्या, लेट सपोज जैसे मैंने आपके यहाँ पे क्या बोला कि थीटा, ठीक है, यहाँ पे मैंने जैसे बोला आपको कि ये क्या है, मेरा थीटा है, थीटा एंगल यहाँ पे दिया हुआ है। तो लेट सपोज मैं मान लेता हूं कि ये जो एंगल है वो आपको 30 डिग्री दिया हुआ था। क्या दिया हुआ था, 30 डिग्री दिया हुआ था। तो अगर मुझे कोई पूछता है कि find the measurement of this particular minor arc that is APB, तो आप कैसे निकालोगे? तो जैसे हमने अभी अभी पहला फॉर्मूला पढ़ा, क्या पढ़ा, that is the measure of any corresponding what, minor arc. Any corresponding minor arc का अगर मुझे मेजरमेंट निकालना है तो वो क्या होगा, that is nothing but the measurement of the central angle. तो ये अगर निकालना है तो इसका एपीबी है ना, तो उसका करस्पॉन्डिंग में कौन सा एंगल है, ये आर्क का। ऐसा मत करना कि ये आर्क पूछा है और ये एंगल निकाल के उसके करस्पॉन्डिंग में एंगल होना चाहिए। तो ये आर्क का करस्पॉन्डिंग में कौन सा एंगल है, ये एंगल है, इसका मेजरमेंट कितना है, 30 डिग्री। तो एपीबी का भी एंगल कितना होगा, 30 डिग्री होगा। आगे आंसर खत्म। एक मार्क्स के लिए आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आपका जो भी आर्क रहेगा उसका मेजरमेंट कैसे निकलेगा, उसके सामने यानी करस्पॉन्डिंग में जो भी एंगल रहेगा that is central angle, उसका मेजरमेंट जो रहेगा वही उसका मेजरमेंट रहेगा। ये हो गया पहला पॉइंट। अब सेकंड पॉइंट क्या बोल रहा है कि मेजर ऑफ मेजर आर्क, देखो मेजर ऑफ मेजर आर्क, ठीक है। तो आपको अगर बड़े आर्क का, मेजर आर्क का मेजरमेंट निकालना है तो सिंपल सी बात है, अगर आपको माइनर आर्क पता चल गया, जैसे यहाँ पे ये पूरे circle में दो आर्क है, ये पूरा बड़ा वाला मेजर आर्क है, ये छोटा वाला माइनर आर्क है, इसका आपको मेजरमेंट पता चल गया 30 डिग्री, तो ये बड़े वाले मेजर आर्क का आप मेजरमेंट निकाल सकते हो सिंपल। कैसे, पूरे circle का कितना होता है, 360 डिग्री होता है, ये आप जानते हो, बचपन से पढ़ते आ रहे हो। 360 में से माइनर एंगल माइनस कर दो, माइनर आर्क माइनस कर दो, आपका आंसर आ जाएगा, that is nothing but 360 degree minus major arc का मेजरमेंट माइनस कर दो तो आपको आंसर आ जाएगा। करेक्ट है, ये हो गया हमारा दूसरा पॉइंट, समझ में आ गया, सिंपल है। थर्ड क्या बोल रहा है, measure of semi circular. Semi circular मतलब आप जानते हो, जैसे कि समझ लो, लेट सपोज एक मिनट, जैसे कि आपके पास क्या है, एक circle का आधा है, सेमी circle जिसको हम लोग बोलते हैं, करेक्ट है। अब ये सेमी circle में कितना होगा एंगल मुझे बताओ, ये जो आर्क होगा, ये यहां से लेके ये आर्क बना, लेट सपोज इसका नाम भी रख लेते हैं हम लोग, यहाँ पे ए एक्स और ये बी नाम रख देते हैं हम लोग। तो ये ए एक्स बी का मेजरमेंट कितना होगा बताओ, ए एक्स बी का मेजरमेंट कितना होगा बताओ, कितना होगा, ये सेमी circle के आर्क के बराबर। पूरे circle का कितना होता है एंगल, 360 होता है बराबर।
पूरे circle का 360 होता है, तो सेमी circle का कितना होगा? 360 divide by two, that is nothing but what, 180 degree. समझ में आया? तो कोई भी सेमी circle का मेजरमेंट कितना होता है? 180 डिग्री होता है। समझ में आ गया? चौथा, मेजरमेंट ऑफ कंप्लीट circle, ये तो मुझे बताने की जरूरत भी नहीं है, पूरे कंप्लीट circle का मेजरमेंट कितना होता है? 360 डिग्री होता है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, तो ये हो जाएगा 360 डिग्री। क्लियर है? तो जितने भी थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट थे इस पर्टिकुलर टॉपिक्स के रिगार्डिंग, जितने भी आर्क के रिलेटेड थे, मेजर आर्क हो, माइनर आर्क हो, measure of the major and minor arc हो, ये सभी चीज देख लिया। अब इसके ऊपर एक छोटा सा एग्जांपल है, इसको देख लेते हैं, फिर हमारा आज का लेक्चर यहाँ पे स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। चलिए आ जाते हैं सीधा सीधा एग्जाम्पल पे। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है? हाँ, अब देखो एग्जाम्पल के पहले एक और टॉपिक था जो मैं भूल रहा था, यहां पे मैंने लिख के लाया हुआ, that is the congruence of arc. बहुत सिंपल सा साधारण सा टॉपिक है, इसको देख लो, फिर सीधा एग्जाम्पल पे जाएंगे। देखो क्या बोल रहा हूं मैं, two arc are congruent if the measurement and the radii are equal. जैसे कि एक circle दिया हुआ है, ये circle में आपको बहुत सारे आर्क दिख रहे हैं, जैसे कि बहुत सारे आर्क कौन कौन से इसमें आप देखोगे तो ये ए से लेके बी एक आर्क है, बी से सी भी एक आर्क है, नाम लिखते जाओ, ठीक है ना। आर्क ए बी बी है, फिर आर्क बी सी है, फिर यहां पे आप देखोगे तो आर्क सी डी भी है, फिर यहां से आप देखोगे तो आर्क डी ई भी है, फिर यहां से आप देखोगे तो ई ए नाम का आर्क है, ई ए, ठीक है ना। फिर अगर तीन तीन ज्वाइन करते जाओगे तो ए बी सी करके भी एक आर्क है। तो ऐसे बहुत सारे आर्क आपको मिलेंगे, मैं पूरा पूरा नहीं बता रहा हूं, वैसे आप काउंट करते जाओगे तो कम से कम दस बारह आपको आर्क मिल जाएंगे इस circle से। लेकिन मुद्दा वो नहीं है, मुद्दा ये है हमारा कॉन्ग्रुएंस ऑफ आर्क क्या बोलता है कि the two arcs are congruent, दो आर्क कॉन्ग्रुएंट रहेंगे। कब कॉन्ग्रुएंट होंगे? If the measure and the radii are equal, मतलब उनका जो मेजरमेंट रहेगा यानी एंगल जो रहेगा या फिर जो रेडियस रहेगा अगर वो इक्वल है तो ऑब्वियसली मेरे दोनों आर्क क्या होंगे, कॉन्ग्रुएंट होंगे। जैसे एग्जांपल के तौर पे क्या बोल के रखा इन्होंने कि arc AE is congruent to arc DC. अब देखो आर्क एई किधर है, ये रहा ए और ये रहा ई, मतलब ये वाला आर्क जो है जिसका नाम क्या है, एई, ठीक है। यहां पे आप देखो, और दूसरा आर्क कौन सा बोला मैंने, डीसी, ये वाला आर्क डीसी, आर्क एई और आर्क डीसी, ये दोनों आर्क को आपको देखना है। अब आप एई को देखो, एई को देखो तो उसके करस्पॉन्डिंग में एंगल कितना है, 30 डिग्री, ठीक है, तो इसका मेजरमेंट 30 डिग्री है। वैसे डीसी का जो आर्क है इसके करस्पॉन्डिंग में एंगल देखो, ये भी कितना है, 30 डिग्री। तो दोनों के दोनों का जो मेजरमेंट है वो सेम है। तो पहला कंडीशन सेटिस्फाई हुआ कि दोनों का मेजर सेम होना चाहिए, सेम है, करेक्ट है। अब दूसरा कंडीशन यह है कि दोनों के रेडियाई भी सेम होना चाहिए। तो रेडियाई मतलब रेडियस, यहां से लेके अगर आप ये एई को कंसिडर कर रहे हो, ये वाले आर्क को, एई को, तो इसका जो रेडियस होगा और ये जो डीसी जो का जो आर्क है उसका जो रेडियस होगा वो दोनों सेम होगा, because दोनों के दोनों सेम circle पे लाई हो रहे हैं और सेम circle पे लाई हो, हो रहे हैं, तो हमारा जो रेडियस होगा वो भी सेम होगा। तो रेडियस इज आल्सो सेम, यहां पे जो रेडिया है वो भी क्या है दोस्तों, सेम है, ठीक है। अब दोनों कंडीशन हमारा सेटिस्फाई हुआ कि 30 डिग्री मतलब आपका जो मेजरमेंट है वो भी सेम है और उसका जो रेडिया है वो भी सेम है, तो हम लोग क्लियरली बोल सकते हैं कि ये दोनों के दोनों आर्क भी जो होंगे वो भी क्या होंगे, सेम होंगे। इसके लिए हमने बता दिया कि ये दोनों क्या है, एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है।
समझ में आ गया, क्लियर है? तो ये हो गया हमारा थियोरेटिकल टॉपिक। एक लास्ट जैसे मैंने बोला एक एग्जांपल है छोटा सा, इसको सॉल्व करवाते हैं। चलो फटाफट से, क्या बोल रहा है, A B C are many point. देखो ऐसे क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम में, ठीक है। एक circle दिया है यहाँ पे, इसमें बहुत सारे आर्क आपको दिख रहे हैं, पॉइंट्स दिख रहे हैं। क्या बोल रहा है कि A B C are many point, any points on the circle with centre O, ठीक है। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि write the names of all the arcs. ये जो circle है, जितने भी आर्क्स आपको दिख रहे हैं ना, उसका नाम लिखो। तो सबसे पहले हम लोग इसका नाम लिखेंगे, जैसे कि एक आर्क मुझे दिख रहा है ए से लेके बी, तो मैं नाम लिखूंगा आर्क ए बी, ये हो गया। और कौन सा आर्क दिख रहा है आपको, ये बी सी नाम का दिख रहा है, तो आर्क बी सी भी हो गया, ठीक है। और कौन सा बनता हुआ दिख रहा है आपको, C A, that is arc C A बोल लो या फिर ए सी, जो भी बोलना है बोल लो। अब आप देखोगे दो दो का हो गया, अब तीन तीन का लेता हूं मैं, ए बी सी, तो ये बड़ा आर्क बनेगा, आर्क ए बी सी, ये पूरा आर्क बनेगा यहां से यहां तक का, तो ये बनेगा आर्क ए बी सी। उसके बाद देखो ये बी सी ए बनेगा, तो आर्क बी सी ए, उसके बाद वापस से सी ए बी, ठीक है, आर्क सी ए बी, ठीक है, एक्सेट्रा डाल दो। ऐसे बहुत सारे आर्क आपके बनते हुए आपको नजर आ रहे हैं। ये हो गया पहले सवाल का जवाब कि कौन कौन सा आर्क है उसका नाम लिख दो, तो आपने बड़ी आसानी से नाम जो है वो लिख लिया। बहुत इजी होता है, आता है एग्जाम में एक मार्क्स के लिए, तो आप लिख सकते हो। अब दूसरा क्वेश्चन इसी में जो पूछा है, ये यहाँ पे मजेदार है। देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि आर्क बीसी जो है, यहाँ पे आप देखो थोड़ा सा ध्यान लगा के देखना कि जो आर्क बीसी है ना, इसका 110 डिग्री दिया हुआ है, यानी ये जो एंगल है ये आपका एंगल नहीं, ये जो आर्क है कौन सा वाला, बी से लेके सी तक वाला, ये जो आर्क है 110 डिग्री का दिया हुआ है, ठीक है। दूसरा बोल रहा है कि आर्क एबी जो है वो 125 डिग्री है। आर्क जो एबी आपको दिख रहा है ये कितना है दोस्तों, ये यहां से यहां तक का कितना है, 125 डिग्री जो है वो दे रखा है उन्होंने। हमें एक क्वेश्चन पूछा है, find the measure of all the remaining arc, मतलब जितने भी बचे हुए आर्क है उसका आपको क्या करना है, क्या निकालना है, मेजरमेंट निकालना है। तो चलो फटाफट से निकालते हैं, लेट्स सॉल्व सेकंड क्वेश्चन। तो जैसे कि एग्जांपल के तौर पे समझ लो, ए बी पता है मुझे, बी सी पता है, लेकिन ये एसी मुझे नहीं पता है। तो एसी का कैसे निकालोगे, तो अगर मुझे आर्क एसी निकालना है तो मैं क्या करूंगा, टोटल होता है 360, माइनस कर दूंगा जो है हमारे पास, that is minus one twenty five और ये 110 माइनस कर दो तो हमारा आंसर आ जाएगा। कर लो, यहीं पे कर लो, 360 माइनस कितना होगा ये 125 प्लस 100 दैट इज 225। तो 225 में 360 में से 225 का कितना बचेगा दोस्तों, कितना बचेगा, ये 5 और ये 30, 35 और ये 135, करेक्ट है, बराबर 135 बचेगा। तो 135 आपका बच रहा है। तो आपका आर्क जो एसी आया यहां से लेके यहां तक का जो आर्क आया ये कितना आया, 100 कहां गया, 135, 135 आया, ठीक है, दिख रहा है आपको 135। चलो नहीं दिख रहा होगा तो कलर चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो कितना आ गया 135, ठीक है।
बच गया। अब जैसे आपको क्वेश्चन पूछा था कि find the measures of all remaining arc, तो जितने भी थे सबने निकाल दिया कि आपके नहीं, तो यहां पे आपने सिर्फ एक निकाला इसी, वैसे बहुत सारे, क्योंकि यहां पे देखो कितने सारे भरमार हैं, तो ऐसे आप निकालते जाओ। जैसे कि अगर मुझे ए बी पता है, बी सी पता है, तो मैं पूरा एबीसी निकाल सकता हूं ना, तो निकालो, चलो इससे ही लिखता हूं मैं, आर्क एबीसी अगर मुझे पूरा निकालना है तो एबीसी मतलब क्या है, ये ए बी प्लस बी सी, ठीक है ना, ए बी प्लस बी सी, तो कितना हो जाएगा, ए बी का है 125 प्लस 110, सॉरी 125 प्लस 110, तो कितना हो जाएगा ये 235, ठीक है, ये आ गया 235 डिग्री। वैसे ही बीसीए निकाल लो, ठीक है, तो ये आपके लिए मैं छोड़ रहा हूं, बीसीए आप निकाल लेना, वैसे आप सीएबी निकाल सकते हो, ठीक है ना, सीएबी। तो there are so many arc जो बचे हुए, ये मैं आप लोग के लिए छोड़ रहा हूं, फटाफट से सॉल्व करना बस, और कुछ करना नहीं है, प्लस, प्लस करते जाना है, तो और कुछ टेंशन वाली बात नहीं है इसमें, ठीक है, क्लियर है। तो बस यही था दोस्तों हमारा आज का लेक्चर वीडियो, जिसमें हमने पूरा का पूरा आपको आर्क के रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स थे, थियोरेटिकल हो चाहे वो आपको प्रैक्टिकल हो, वो मैंने आपको बता दिया है। अब इस जो टॉपिक्स है इसमें आपका बचा क्या है, तो नॉर्मल तौर पे अगर देखा जाए तो जो प्रैक्टिस सेट नंबर 3.3 है, जो हम लोग क्या करेंगे इसके बाद का लेक्चर जो आएगा उसमें हम लोग सॉल्व करवाएंगे और पूरा एक ही दिन में खत्म करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो फिर आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार, 1 मिलियन अब आपके हाथ में, फटाफट से शेयर करो और फटाफट 1 मिलियन करवा दो, ठीक है। तो गाइस जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.